हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी क्रंची एकदम नए टेस्ट के साथ और नए अंदाज के साथ में moong daal vada की रेसिपी। जो होटल वाले होते हैं ना, वो अपने सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक्स किसी को नहीं बताते, लेकिन आज मैं इस रेसिपी में बताऊंगी परफेक्ट शेप्स का हम moong daal vada किस तरह से बनाते हैं, जो बिल्कुल ऑयल में जाने के बाद में ना तो बिखरे ना तो टूटे, और बहुत ही नए और अनोखे अंदाज में आज आपको मैं moong daal vada बनाना बताऊंगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगी। रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से मेरी रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, इसमें 100 ग्राम बेसन लेंगे। बेसन को छान लेंगे अच्छी तरह से। 1 टीस्पून जो है तो चीनी लेंगे, नमक अपने स्वाद के अनुसार लेंगे और जितना हमने बेसन लिया है, लगभग 1 कप बेसन लिया है तो उसमें 1 कप हमें पानी यूज़ करना है। बेसन को अच्छी तरह से जो है तो हमें मिक्स करना है ताकि इसके जितने भी लम्स हैं निकल जाने चाहिए। बहुत ही सीक्रेट पॉइंट है ये, अगर बेसन में ज़रा से भी लम्स रहेंगे तो हमारा moong daal vada जो है तो टूटने लगता है। तो आप एक छोटा सा हैंड विप्स लेंगे और उससे जो है तो बेसन को हम मिक्स कर लेंगे। बेसन की कंसिस्टेंसी हमें इस तरीके की चाहिए। इसे साइड में रख देंगे। फिर से हम जो है तो 1 कप मूंग दाल को हमने रात में भिगो कर रख दिया था। भिगोई हुई मूंग दाल को जो है तो अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, इसके छिलके उतार लेंगे और इसे निथार लेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। निथारने के बाद में इसमें 2 मीडियम साइज़ की अनियन डालेंगे, एकदम फाइन बारीक चॉप करके। अब एक बोल लेंगे, इसमें 6 टीस्पून जो है तो हम मूंग दाल निकाल लेंगे। न, जो है तो छोटी जो चम्मच होती है नाश्ते वाली, वो 6 चम्मच निकालना है और अगर बड़ा टेबल स्पून है तो 3 टेबल स्पून निकालना है। और मूंग दाल को जो है तो अच्छी तरह से पीस लेंगे। अगर पीसने में ना आए तो 1 टेबल स्पून जितना वाटर डालेंगे और पीस लेंगे। जो हमने 6 टेबल स्पून मूंग दाल निकाली है वो वाली, उसमें डालेंगे खूब सारा धनिया पत्ता, जितना आपके पास में अवेलेबल हो और जितना आपको पसंद हो, लगभग एक बड़ी कटोरी भरकर। यहाँ पर डालेंगे हम नमक 1 टीस्पून जो है तो लहसुन अदरक का पेस्ट, 2 से 3 हरी मिर्च चॉप की, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून जो है तो गरम मसाला पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा डालेंगे साबुत वाला, हाफ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो पीसी हुई मूंग की दाल और सारे स्पाइसेस वगैरह बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए। अच्छी तरह से मिक्स करना है हमें। अब जो हमने बेसन को, अ, जो है तो बैटर बना के रखा था बेसन का, वो इसमें हम डाल देंगे इस तरह से। और डालने के बाद में एक स्पैचुला से जो है तो सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अगर आपको इसके जो है तो भजिए बनाना हो, चाहे पकौड़े बनाना हो, तो छोटे स्पून से फ्राई भी कर सकते हो आप इसे, लेकिन मैं आपको एकदम नया और अनोखा तरीका बताऊंगी जिससे ना तो बिगनर भी आसानी से जो है तो moong daal vada बना लेंगे और ना शेप की टेंशन होगी ना ऑयल में जाने के बाद में बिखरेंगे। बस इत-, अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है।
और इसकी जो है तो कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए। अब इसे जो है तो साइड में रख देंगे। अब एक इस तरह की थाली लेंगे और इसे ऑयल से एक ब्रश से जो है तो ग्रीस कर लेंगे ताकि जो मूंग दाल वड़े आसानी से निकल जाए। अब हमने जो मूंग दाल वड़े का बैटर बना कर रखा है ना, वो इसमें अच्छी तरह से डाल देंगे और स्पैचुला से जो है तो इसे प्रेस कर देंगे और इक्वल शेप का कर देंगे, कहीं से मोटा कहीं से पतला ना होने, इस तरह से एकदम चिकना कर देंगे ऊपर से। यकीन मानिएगा इस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और ये moong daal vada बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस हमारा जो है तो ये थाली रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसे बॉईल करने के लिए एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में एक से दो गिलास वाटर डालेंगे। उसके ऊपर इस तरह की एक छन्नी रखेंगे और फिर छन्नी के अंदर जो है तो हमारी थाली रख देंगे। ऊपर से एक ढक्कन ढक देंगे। पंद्रह से बीस मिनट तक इसे फुल फ्लेम पर हम बॉईल होने देंगे ताकि बढ़िया तरीके से बॉईल हो जाए। तो यहाँ पर पंद्रह से सत्रह मिनट हो चुके थे। अब हम देखेंगे ये बॉईल हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पर ये परफेक्ट तरीके से बॉईल हो चुका है। एक टूथपेस्ट आप डाल कर देखिए या फिर हाथ टच करके देखिए, अगर ये पतला है तो थोड़ी देर पकने देना है, लेकिन ये पतला नहीं है, पंद्रह से सत्रह मिनट में बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका था। अब इसे आधा से एक घंटा हम ठंडा होने देंगे। गरम गरम हम इस तरह के पीस निकालेंगे तो पूरे पीस टूट जाएंगे। तो ठंडा होने के बाद में एक नाइफ़ लेंगे और उसे इस तरह से जो है तो कट कर लेंगे। हम स्क्वायर शेप में कट करेंगे, आपको जो भी शेप पसंद हो तो आप कट कर सकते हो, लेकिन इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ठंडा होने के बाद में ही हमें कट करना है। तो अब इस तरह एक स्पैचुला से चमचे से निकालेंगे तो देखिएगा इस कितने शार्प पीस निकले हैं और कितने ही अच्छे पीस निकले, कहीं से टूटे नहीं है, बिखरे नहीं है और थाली एकदम साफ सुफ हो चुकी है, क्योंकि इसे हमने ऑयल लगाया है तो बहुत ही अच्छी तरह से ग्रीस हो चुकी है। तो ये हमारे moong daal vada बढ़िया तरीके से रेडी हो चुके थे। अगर आपको बॉईल किए हुए पसंद है, आप हेल्थ कॉन्शियस है, तो आप इस तरह भी इंजॉय कर सकते हैं पुदीने की चटनी के साथ। लेकिन हम इसे फ्राई करेंगे तो गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में ऑयल इतना डालेंगे कि ये जो हमारे moong daal vada अच्छी तरह से जो है तो फ्राई हो जाए। और एक टिप्स मैं आपको बताऊंगी, फ्राई करते हुए एक बात का ख्याल ज़रूर रखिएगा कि जो ऑयल है अच्छी तरह से हमें गर्म करना है। गरम गरम ऑयल में moong daal vada डालना है। स्लो फ्लेम पर हम बनाएंगे तो ये बिखरने का डर होता है, तो इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखिएगा। फुल फ्लेम पर रखेंगे और जब ये फ्राई होकर ऊपर आ जाएंगे ना तो उसके बाद में है तो गैस की फ्लेम हम स्लो कर देंगे ताकि अंदर तक ये बढ़िया तरीके से पक जाए और बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बन जाए। आठ से दस मिनट लगेंगे हमें मूंग दाल फ्राई करते हुए, यानी वड़े फ्राई करते हुए, और आठ से दस मिनट में बहुत ही बढ़िया इसका कलर आकर ये रेडी हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर हमारे moong daal vada जो है ना बिल्कुल परफेक्टली फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे और हम जो हमारा जो सेकंड बैच है ना उसे भी अच्छी तरह से जो है तो फ्राई कर लेंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जब तक के moong daal vada फ्राई होकर ऊपर ना आए तब तक हमें फुल फ्लेम पर रखना है। जब ये ऊपर आ जाए तो थोड़ी देर स्लो फ्लेम पर इसे पकने देना है ताकि अंदर से अच्छी तरह से पक जाए। अब सेकंड बैच भी इसी तरह से डाल देंगे। और आपको तो पता है मूंग दाल हो चाहे पकौड़े हो, उसके साथ में हमें मिर्च तो हर किसी को पसंद है, तो हम हरी मिर्च इसके साथ में फ्राई कर लेंगे। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें जो है तो हमारे moong daal vada रेडी हो चुकी है। अब इसके ऊपर हम हरी मिर्च डालेंगे, एकदम बारीक कटा हुआ धनिया इसे हम सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी क्रंची जो है तो हमारे मूंग दाल वड़े रेडी है। तो आई होप गाइज आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़। एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन।